वेल ये एक अच्छा इटम है अगर आपको जुगाडू रेसिवी करनी हो एक अपनी किचिन में जल्दी जल्दी मिलाके चीज़े कर एक नई रेसिवी बनानी हो तो आप बहुत कुछ कुछ कर सकते हैं अब आजकल के टाइम में लोग के पस टाइम ही नहीं है तो इसी जुग सारांश and I tell you how to be a foodie and still be fit. तो हम लोग बनाने वाले हैं आज Green Apple Burrito. Let's start. तो सबसे पहले हम Green Apple को chop कर लेंगे. Apples आपको ऐसे vitamins and minerals देता है कि आपकी तब्यत जो है थराब ना हो, आपका immunity system एकतम strong रहे. Green Apple chop हो गए, चालू करते हैं अपनी stuffing की तयारी. इसमें सबसे पहले डालेंगे सफोला ओएल. तेल गरम हो गया है, इसमें डाल देते हैं बारी कटा हुआ सारलिक. अब इसमें डालेंगे peppers. तो एक शिम्ला मिर्ष. जैसे शिम्ला मिर्ष पक जाएगी, आप इसमें डालेंगे baked beans. तो जैसे baked beans पक जाएगी, आप इसमें डालेंगे oregano, फ्लेवर के लिए. चिली फ्लेक्स. और नमक. जैसे ये mixture dry होना चालू होगा, आप इसमें सेब डाल देंगे, अपने Green Apples. और फाइनल स्टेप है, इसमें डालेंगे पनीर इंसेद फचीज. पनीर is much more healthier than cheese. And now we mix. Mixture एक दम dry हो गया है, और साइड कर देते हैं. और सॉस की तयारी चालू करते हैं. सबसे बहले इसमें डालेंगे सफोल ओयल. तेल गरम हो जाएगा. सबसे बहले आप डालेंगे अनियन स्लाइसेज. फिर आप इसमें डालेंगे गार्लिक. और थोड़ा बहुत हम चीनी डाल देंगे अनियन को केरमेलाइस करने के लिए. बहुत अच्छा स्वीट फ्लीवर निकल के आएगा. And a bit of chilli flakes. Mixed herbs. हम इसमें तमाडर की प्योरी डालेंगे एक कप. अब इसमें डालेंगे salt to taste. जब तक यह sauce reduce हो रही है यहाँ पे, हम लोग एक pan में अपने tortillas को fake लेते हैं. Sauce एकदम तयार है, freshly cracked pepper डालेंगे. Wow, sauce तयार, toti almost, गरम. चलिए, presentation की तयारी करते हैं. इसमें spread करेंगे हमारी sauce. So we add a bit of sauce. Nice. और आप डालेंगे इसमें filling. आपको दोनों side से इसको ऐसे अंदर fold करना है, उतके बाद इस side से wrap करेंगे. अब इस wrap को हमें इस pan में grill कर लेंगे, तो ये परीटो बन जाएगा. थोड़ा सा सफोला oil and we grill a wrap in this. एक side से जब grill marks आजाएंगे, आप इसको पलट देंगे. दोनों side से बढ़िया से grill marks आने चाहिए. लीजिए, हमारा बरीटो एकदम तयार हो गया है. Look at this. तो इसको आधा काट लेते हैं. और प्लेट पर बीच में लगाएंगे sauce. वाह, लीजिए, हमारी दोनों बरीटो बिल्डिंग्स के तरह खड़े हो गये हैं. इसमें गार्णिश के लिए आप कुछ भी जा सकते हैं. इसको यहां लगा देते हैं. लीजिए, हमारा ग्रीन आपल बरीटो एक तरह रेडी टू सर्व हैं. ग्रीन आपल बरीटो बनाने के लिए एक पैन में तेल गर्म करें. उसमें लेसन, शिमला मिर्च और बेक्ट बीन्स डालकर 2 मिनिट तक पकाएं. पैन में ओरेग्यानो, चिली फ्लेक्स, नमक, हरा सेब और पनीर डालकर 2 मिनिट तक पकाएं. सॉस बनाने के लिए दूसरे पैन में तेल गर्म करें. उसमें प्यास, लेसन, शकर और टुमाटो प्यूरी डालकर 2 मिनिट तक पकाएं. प्यूरी पकने के बार उसमें नमक, चिली फ्लेक्स और मिक्स हर्ब्स डालकर अच्छे से मिला दे. अब काली मिर्च पाउडर से सीजन करें. ग्रिल पैन में टॉटिया को गर्म करें. टॉटिया पर सॉस लगाएं, उस पर स्टफिंग डालें और बरीटो को अच्छी तरह से सील करें. ग्रिल पैन में तेल गर्म करें और बरीटो को दो से तीन मिनिट तक पकाएं. ग्रीन आपल बरीटो तयार हैं. If you have made any interesting recipes using different flavors of safola masala oats, please share it with us at team safola at maricoindia.net. If selected, you can appear with us on our show and win exciting prizes. चलिये, मेरा जाने का समय हो गया है. मैं हमिशा से क्या कहता हूं? खाते रहें, दिल लगाते रहें. See you next week.